क्या हमारे को हर गाड़ी के अंदर एलॉय साइज बड़ा करना, एक कमी आई थी, बहुत हाईलाइट हुआ था ये मैटर। लेकिन भाई मैंने क्यों डलवाए भाई 20 इंच अपनी गाड़ी में? अब आ जाते हैं कि आपको tyre Size अपग्रेड करना कैसे है। इससे ऊपर अगर आप जा रहे हो तो भाई वो आप अपने रिस्क पे जा रहे हो। हेलो जी, welcome back to channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे, फुल में से लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आपने हमेशा देखा होगा, मैं जब भी कोई नई गाड़ी लेता हूँ या कोई मेरा दोस्त नई गाड़ी लेता है, हमारी गाड़ी सबसे पहले कहाँ जाती है? उसके tyres चेंज होने के लिए। और भाई कई बार तो हम एलॉयज भी साथ साथ चेंज कर देते हैं और एलॉयज का हम बहुत बड़ा साइज डलवाते हैं। फिर काफी लोग ये बोलते हैं अरे यार ये कार एंथुसियास्ट है और ये डाल रहा है 20-20 इंच के एलॉयज। लोग तो 22 इंच, 24 इंच, 26 इंच तक डालते हैं। वो खैर मैं बात अलग करेंगे, उसकी भी बात करेंगे। ये जो बड़े साइज है भाई, ये लोग शौकीन लोग डालते हैं, ये ज्यादा स्पीड से गाड़ी को नहीं चलाते। तो मैं भाई 20 इंच से ऊपर रेकमेंड भी नहीं करता हूँ। लेकिन भाई मैंने क्यों डलवाए भाई 20 इंच अपनी गाड़ी में, और इस गाड़ी में क्यों नहीं मैंने 18 इंच डलवाए? तो भाई इन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। प्लस क्या आपको अपनी हर गाड़ी के tyre चेंज कराने चाहिए, आपको अपनी हर एसयूवी के अंदर ऑल टेरेन डलवाने चाहिए, और बड़े tyre Size डलवाने का और छोटे tyre रखने के Pro's n cons है, ये सारी चीज आपको इस वीडियो में पता लगेगी। और वीडियो को स्किप मत करना, स्किप करके आगे चले जाते हो और फिर दोबारा वही सवाल पूछते हो। कई बार तो ऐसा होता है भाई कि उसी वीडियो के अंदर वो भाई जवाब होता है, भाई पूछते हैं विक्रम भाई ये कहाँ है, विक्रम भाई ये कैसे होगा? तो माँ भाई यार इस वीडियो को अगर आप स्किप करे बगैर देख लेते तो आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाता। अगर टाइम बर्बाद करे आप तो मैं बर्बाद मत करो, फटाफट लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो वीडियो अच्छी लगे तो। अब पहले स्कॉर्पियो है तो भाई पहले स्कॉर्पियो की बात कर लेते हैं कि स्कॉर्पियो के अंदर भाई मैंने 20 इंच के एलॉयज क्यों डाले जब कंपनी रेकमेंड करती है भाई 18 इंच। क्यों भाई मैंने ऐसा खिलवाड़ किया गाड़ी के साथ, कार एंथुसियास्ट नाम है, क्यों डाला मैंने ऐसा tyre Size? तो आपको एक बात बता देता हूँ, मैंने आज तक जो रिकमेंडेड alloy Size होता है ना वही रखा है। एक साइज दो साइज तक तो मैंने अप किया है, लेकिन जो ये 20 इंच है ये मैंने फर्स्ट टाइम डाला। और इसका ना एक कारण था डालने के लिए, तो मेरे को ना गाड़ी को थोड़ा सा बोल्ड बनाना था। उस टाइम पे 18 इंच में कंपनी वाले एलॉयज के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। फिर दूसरी बात, मेरे को बगैर कन्वर्टर डाले ही एलॉयज डालना था। फिर जब मैंने भाई 20 इंच का ये एलॉयज देखा, और ये एलॉयज भाई ट्राइड एंड टेस्टेड है, आपने देखा ही होगा मोस्टली मेरे वीडियोस में मैंने ऑफ रोडिंग भी इससे किया, हम लद्दाख भी गए हैं। इवन लास्ट जब मेरा गाड़ी का tyre फटा था, जब हम जिम कॉर्बेट गए थे, तब भी एलॉय को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, और ये वही वाला एलॉयज है, फिर भी कोई भाई नुकसान नहीं था एलॉय के ऊपर। tyre यहाँ से कटा जरूर था, इसके ऊपर भी आऊंगा, कटने वाले सीन के ऊपर भी हम आएंगे। मैंने भाई 20 इंच इसलिए डलवाया, एक तो मेरे को गाड़ी थोड़ी सी बड़ी दिखानी थी। tyre जब गाड़ी का चौड़ा हो जाता है तो उससे आपको गाड़ी की स्टेबिलिटी अच्छी मिलती है। कॉर्नरिंग जब आप करते हो, हाई स्पीड पे कॉर्नरिंग करते हो, स्टेबिलिटी होती है गाड़ी की, वो बहुत अच्छी हो जाती है। नॉर्मल tyre Size कंपनी ठीक है भाई, कंपनी tyre Size अपनी मर्जी से देती है। एक चीज ये भी देख सकते हो कि लोअर वेरिएंट में, मिड वेरिएंट में और हायर वेरिएंट में tyre Size में बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है। आप scorpion से लगा लो, इसमें दो tyre Size देती है कंपनी, एक 17 इंच देती है, 18 इंच देती है, तो क्या कंपनी वहां पे कॉस्ट कटिंग नहीं करती?
करती है ना, तो वही चीज है। फॉर्च्यूनर का आउट ऑफ इंडिया भाई 20 इंच अलॉयज आते हैं उसके अंदर, यहाँ पे कंपनी 18 इंच देती है। सबसे बड़ा मेन कारण है कि जो सड़कें और हाईवे हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं कि वो इतने बड़े एलॉयज को भाई झेल पाए, क्योंकि अगर हम एलॉय साइज बड़ा करते हैं तो हमारी साइड वॉल जो है ये कम हो जाती है। इंडिया में भाई tyre प्रोफाइल कम करना, यूं समझ लो आप अपनी गाड़ी के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। नुकसान होता है भाई, बिल्कुल होता है, सस्पेंशन में फर्क पड़ता है, आपकी माइलेज पे फर्क पड़ता है, ओवरऑल गाड़ी के ऊपर फर्क पड़ता है। लेकिन मेरी scorpion के ऊपर फर्क क्यों नहीं पड़ा, ये क्यों एक्सेप्शनल केस है? एक इसके अंदर जो सस्पेंशन यूज है वो पेंटालिंक सस्पेंशन है और बहुत ही हैवी जो सस्पेंशन होता है ना, एक बेटर क्वालिटी का, वो सस्पेंशन महिंद्रा ने इसके अंदर यूज किया है। और मैंने इन अलॉयज में भाई गाड़ी को ऑलमोस्ट साढ़े अट्ठारह हजार किलोमीटर चला लिया। कई बार मैंने लिफ्ट पे इसको करवा के चेक किया कि कोई सस्पेंशन कहीं से लीक तो नहीं है, कहीं शॉकर में से कोई ऑयल लीक तो नहीं हो रहा, कुछ भी मतलब हो रहा भाई, कोई सीपेज वगैरह ऐसा कुछ है नहीं भाई, कहीं पे भी ऐसा कुछ नहीं है। मैंने इसके अंदर डाल रखा है 275 45 R twenty, डालना चाहता था मैं इसके अंदर 285 50 आर ट्वेंटी। एसयूवी के अंदर भाई आपको लो प्रोफाइल 50 से कम नहीं करनी है, लेकिन मेरे पास ऑप्शन नहीं था। अगर मैं वो बड़ा tyre Size डालता इसी 20 इंच के ऊपर तो भाई मेरे को यहाँ तो यहाँ पे कटिंग करनी पड़ती या फिर मेरे को गाड़ी को एक अच्छे इस तरीके से लिफ्ट करना पड़ता, और उस टाइम पे ना लिफ्ट किट भी अवेलेबल नहीं थी। तो सबसे बेस्ट मैंने ये सोचा कि मैं यार यही चीज कराता हूँ, ये चीज सबसे बेस्ट रहेगी। तो आज तक मेरी गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं आई है। तो ये तो भाई कहानी थी अपने अलॉयज की कि मैंने भाई 20 इंच क्यों डाले थे, थोड़ा गाड़ी को बोल्ड एंड ब्यूटीफुल दिखाने के लिए। और वैसे तो ये अलॉयज भाई मेरे पहले ब्लैक रखे थे, मिलिंग कट जिसको बोलते हैं, सिल्वर ब्लैक में, लेकिन अब मैंने इनको गन मेटल ग्लॉस में दोबारा से पेंट किया है। तो कमेंट बॉक्स में बताना आपको ये वाला कलर अच्छा लगा या ब्लैक वाले अच्छे थे। अब आते हैं आपके दूसरे सवाल पे, क्या हमारे को हर गाड़ी के अंदर एलॉय साइज बड़ा करना चाहिए? भाई देखो, ये आपकी पसंद के ऊपर है कि आपको बड़ा साइज अच्छा लगता है या छोटा साइज अच्छा लगता है। अब आप सेल्टोस के अंदर देखोगे तो कंपनी 17 इंच भी देती है, कंपनी 18 इंच भी देती है, सेम जैसे स्कॉर्पियो के अंदर देती है। तो जब हम 17 इंच के अंदर जाते हैं तो उसमें भाई आपका कंफर्ट लेवल बढ़ जाता है। देखो इसका सस्पेंशन अच्छा है, फॉर्च्यूनर का सस्पेंशन अच्छा है, एंडेवर का अच्छा है, ग्लॉस्टर का अच्छा है। ये जो बड़ी एसयूवीज है ना, इनमें आप ये एलॉय साइज डाल सकते हो, लेकिन जब हमारी कॉम्पैक्ट एसयूवीज हैं उनके अंदर भाई मैं रेकमेंड नहीं करूंगा। हाँ, सफारी के अंदर आप डाल सकते हो, हैरियर के अंदर डाल सकते हो, उनका सस्पेंशन भी बहुत तगड़ा है। लोटस का सस्पेंशन देती है कंपनी उसके अंदर, भाई वो सस्पेंशन बहुत अच्छा है। तो उनके अंदर भी ना आप 18-20 इंच तक डाल सकते हो। थोड़ा सा आपको लिफ्ट करना पड़ेगा, हल्की सी ऑल्ट्रेशन करनी पड़ेगी, लेकिन 20 इंच से ऊपर भाई मैं किसी भी एसयूवी में रेकमेंड नहीं करता। इससे ऊपर अगर आप जा रहे हो तो भाई वो आप अपने रिस्क पे जा रहे हो, आप अपने शौक पे जा रहे हो, तो भाई उसमें मैं कोई गारंटी नहीं लूंगा। मैं कभी कहता नहीं, मैं कभी प्रमोट नहीं करता। इवन अपना रमन भाई जो वेलोसिटी tyre वाले हैं वो भी कभी नहीं कहते भाई आप 20 इंच से ऊपर जाओ। 20 इंच आपका सही रहता है, आपको ऑन रोड पे, आपका ऑफ रोड पे, जहां मर्जी आपको लेके जानी है बिल्कुल परफेक्ट रहता है। लेकिन इससे ऊपर जाओगे तो फिर आपको गाड़ी की राइड क्वालिटी से, गाड़ी के सस्पेंशन से, गाड़ी के माइलेज से हर चीज से आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। अब अगला सवाल लेते हैं कि क्या हर एसयूवी के अंदर हमारे को ऑल टेरेन tyres डालना चाहिए? कोई जरूरी नहीं है भाई। आप नॉर्मल जो कॉम्पैक्ट एसयूवीज हैं, क्रेटा होगी आपकी, सेल्टोस होगी आपकी, ग्रैंड विटारा होगी, हाई राइडर होगी, हैरियर हो गई, सफारी हो गई, एक्सयूवी सेवन डबल होगी, इनके अंदर भाई कोई जरूरत नहीं है आपको ऑल टेरेन tyres डालने की। हाँ, जैसे इनके अंदर tyre Size आते हैं, आप एक tyre Size या दो tyre Size तक अप कर सकते हो। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप एक tyre Size ही अप कीजिए। किसी किसी गाड़ी के फेंडर लाइनिंग में ज्यादा जगह होती है, उसका सस्पेंशन कैपेबल होता है, तो आप एक tyre Size बड़ा डाल सकते हो। अदरवाइज सिर्फ एक tyre Size अप करना ही मैं आपको रेकमेंड करूंगा। ऑल टेरेन की जरूरत नहीं पड़ती भाई। जैसे आप फॉर्च्यूनर को ले लीजिए, उसके फोर बाय फोर वेरिएंट के अंदर भी आपको हाईवे टेरेन tyre मिलता है, लेकिन जो वो tyre होता है उसके पास लिखा होता है एम प्लस एस। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ लिखा होता है। यहाँ पे लिखा है M plus S, mud plus snow. तो भाई ये दोनों जगह पे चलेगा ये tyre. तो ये तो ऑल टेरेन tyres है, लेकिन हाईवे टेरेन tyres भी ऐसे आते हैं जो आपके मड प्लस स्नो दोनों जगह पे चलते हैं। तो कोई जरूरत नहीं होती आपको कि हमेशा आपको ऑल टेरेन tyres डालने। दूसरा, ऑल टेरेन tyres में थोड़ा सा भाई रबड़ हार्ड होती है, आपकी जो राइड क्वालिटी है हाईवे पे वो थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज है, ज्यादा नहीं होती लेकिन थोड़ी सी तो भाई होती है, थोड़ी सी नॉइज आपकी बढ़ जाती है। फिर आप एम टी tyre डालते हो, आर टी tyre डालते हो, उनमें तो गुड्डी और मोटी मोटी होती है ना, तो उससे आपका कंफर्ट लेवल और खत्म होता चला जाता है। जो tyre है ना भाई प्रॉपर पर्पज के लिए बनाए गए। अगर आपका हाईवे पे चलना ज्यादा है, मतलब आप 75 टू 80% हाईवे पे चलते हैं और 20% ही आपका ऑफ रोड जाना है, तो आपको कोई जरूरत नहीं है भाई अपना ऑल टेरेन tyre डालने की। इवन आपकी जो ग्रैंड विटारा आती है ऑल व्हील ड्राइव में, एक्सयूवी सेवन डब्ल्यू आती है ऑल व्हील ड्राइव में, उसके अंदर भी भाई आपको हाईवे टेरेन tyre ही मिलते हैं। तो उसके अंदर आप ना tyre Size चेंज कर सकते हो और एक्सयूवी के अंदर आप भाई two fifty five sixty R eighteen डाल सकते हो, उसके अंदर आपको 235 मिलता है, तो 255 में आपको ऑल टेरेन मिल जाएगा। वो इस सिचुएशन में बोल रहा हूँ कि जहां आपकी गाड़ी ऑल व्हील ड्राइव हो, नॉर्मल में कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अब आ जाते हैं भाई एक्स्ट्रा के ऊपर। एक्स्ट्रा के अंदर भाई अपने को मिले थे 15 इंच का अलॉयज। ये मेरा S X dual tone version है, इसके अंदर हमारे को 15 इंच अलॉयज मिले थे, लेकिन भाई मैंने इसके अंदर डाला है 16 इंच अलॉयज। एक Size तो भाई मेरे को अलॉयज में अप करना ही था, और भाई उसके बाद भाई जब अलॉय Size अप करूंगा तो सेम tyre तो मैं डालूंगा नहीं। अब कंपनी इसके अंदर देती है 175 वाला Size, मैंने इसके अंदर डाला है भाई 195 55 आर सिक्सटीन। अब वही बात आती है एंथुसियास्ट वाली, इसकी फेंडर लाइनिंग में ना तो जगह है, ना ही इसका भाई सस्पेंशन इतना कैपेबल है कि मैं इसके अंदर और बड़ा अलॉयज डालूं और जो साइड प्रोफाइल है उसको कम करके 45 तक लेके आऊं। तो इसीलिए भाई मैंने इस गाड़ी के अंदर नहीं डाला भाई बड़ा अलॉय Size. एक Size आपके लिए मैं कहता हूं आपको, एक Size मैंने इसके अंदर अप किया है, tyre Size मैंने इसके अंदर दो अप किया है। उसके बाद मेरे फेंडर लाइनिंग में पूरी जगह है, गाड़ी कहीं से टच नहीं होती है। एक कमी आई थी, बहुत हाईलाइट हुआ था ये मैटर कि एक्स्टर का जो सस्पेंशन है वो पीछे से बहुत ज्यादा दबता है, नीचे लगता है। जी हाँ भाई लगता है, लेकिन वो एक कंडीशन है। वो किस कंडीशन में लगता है? जब आप अपना tyre Size चेंज करते हो। एक tyre Size अब अगर आप चेंज करोगे, अपग्रेड करोगे 15 इंच के अंदर, तब आपकी गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं आएगी, कहीं पे भी टच नहीं होगा। लेकिन अगर आप एलॉय Size भी अपग्रेड करते हो और tyre Size भी अपग्रेड करते हो तो आपका हल्का सा यहाँ से टच होता है। तो उस सिचुएशन में मैंने क्या कर रखा है, अपनी गाड़ी को दो इंच लिफ्ट करा रखा है। वो लिफ्ट कराने की वीडियो मैंने पहले डाल रखी है, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक छोड़ दूंगा, आप वहां जाके देख लेना। प्रॉपर प्रोसेस मैंने उसमें बता रखा है। खर्चा कुछ नहीं है, हजार पंद्रह सौ रुपए का खर्चा है, कुछ भी नहीं लिफ्ट करने में। अगर आपको थोड़ा सा वहम भी हो गया, काफी लोगों को हो गया कि यार एक्स्ट्रा तो बैठती है, बहुत सस्पेंशन दबता है, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ये गाड़ी मोस्टली लोगों की सिटी में ज्यादा यूज होती है, हाईवे पे थोड़ा रनिंग कम है, मतलब सिटी का सिक्सटी परसेंट है, हाईवे का कम है। तो इसी वजह से hyundai ने इसका जो सस्पेंशन है वो थोड़ा सॉफ्टर साइड पे रखा है। तो ऐसा नहीं है कि तीन बंदे बैठ जाएंगे और आपने tyre Size चेंज नहीं करा तो गाड़ी लग जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा नहीं होता है। ये भी एक रूमर ज्यादा फैला हुआ है। एक सवाल और रहता है कि यार आप chinese tyre को प्रमोट करते हो। भाई मैं कोई चाइनीज कंपनी को किसी को भी प्रमोट नहीं करता। मैंने आपको बताया ना, जब मैंने इसके अंदर tyre डलवाए थे स्कॉर्पियो में, उस टाइम ऑप्शंस बहुत ज्यादा कम थे, बहुत ज्यादा कम ऑप्शंस थे, तो इसीलिए भाई tyre का ऑप्शन हमारे पास यही था। मेरे tyre में भाई कट लगा, जरूर लगा, लेकिन भाई साइड वॉल किसी भी tyre की, चाहे किसी भी कंपनी का, चाहे मिशलिन हो, ब्रिजस्टोन हो, योकोहामा हो, किसी भी कंपनी का हो, अगर भाई साइड में पत्थर लगेगा तो वो पत्थर ना कंपनी पूछ के नहीं लगता कि वो इस कंपनी का है तो मैं उसको फाड़ूंगा नहीं, वो भाई फाड़ देगा। और लो प्रोफाइल tyre तो भाई बहुत जल्दी फट जाता है, हल्के से कट में ही फट जाते हैं। तो ये चीज भाई कोई जरूरी नहीं है कि कंपनी का tyre नहीं फटेगा और chinese tyre फट जाएगा। दूसरा ये tyre Size जो ऑप्शन था ये थोड़ा सा भाई बजट फ्रेंडली भी था। दूसरा जो tyre Size था वो भाई चौबीस पच्चीस हजार रुपए का था और वो अवेलेबल भी नहीं था जो tyre Size मैंने आपको बताया उसमें। उसके बाद जो ये tyre Size आता है ये आपका मर्सिडीज जीएलएस में आता है। तो मैंने भाई इसमें सोनार का tyre डलवाया और सोनार का tyre रमन भाई ऑलमोस्ट भाई काफी टाइम से बेच रहे हैं, ऑलमोस्ट दो हजार सात आठ से वो ये tyre बेच रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। और मेरा tyre फटा भाई, लेकिन फटने के बाद मेरा tyre वारंटी में चेंज भी तो हुआ। तो यही चीज तो चाहिए होती है हमारे को कि लोग कहते हैं चाइनीज चीज पे भाई वारंटी नहीं मिलती, तो भाई अपने को तो गारंटी वारंटी सब कुछ मिली। अब आ जाते हैं कि आपको tyre Size अपग्रेड करना कैसे है। जैसे मान लो इस गाड़ी के अंदर आया था भाई 175, आप 185 डाल सकते हो। अब जैसे आप नॉर्मल ले लो, आपकी नेक्सॉन को ले लो, अब नेक्सॉन के अंदर भाई 195 भी आता है, 215 भी आता है, तो उसमें भी तो देखो ना दो साइज अप हो गया ना, 205 भी दे सकती थी कंपनी, लेकिन टॉप मॉडल में 215 है और लोअर वेरिएंट में 195 है। तो ऐसे भाई कंपनी थोड़ा थोड़ा साइज बढ़ाती है। अब जैसे आपकी tyre की चौड़ाई बढ़ेगी, हल्की सी आपकी साइड वॉल कम हो जाएगी, पर प्रोपोर्शनल ना कंपनी उसी हिसाब से बना के देती है। आपकी राइड क्वालिटी में ऐसा खास फर्क नहीं आएगा, आप एक tyre Size अप करोगे बस आपको ना स्टेबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी। लेकिन भाई ज्यादा tyre Size अपग्रेड मत करना, आपको नुकसान हो जाएगा माइलेज का। जिनको भाई माइलेज की ज्यादा फिक्र रहती है वो लोग भाई बिल्कुल भी बड़ा tyre Size ना डलवाए। मैं आपको क्लियर कहता हूँ कि माइलेज पे आपका फर्क पड़ता है, इन बड़ी गाड़ियों पे नहीं पड़ता, छोटी गाड़ियों में थोड़ा सा फर्क पड़ता है। हालांकि मेरी एक्स्ट्रा में शायद एक का ही फर्क आएगा, लेकिन मैंने इन्हीं अलॉयज, इन्हीं tyres में इस गाड़ी से 20 से ऊपर की भी माइलेज निकाल रखी है और उन अलॉयज tyres में मैंने सत्रह, साढ़े सत्रह की माइलेज निकाल रखी है। 17.8 किलोमीटर पर लीटर की मैंने माइलेज हाईवे पे निकाली थी और गाड़ी मेरी चली थी नब्बे सौ किलोमीटर की स्पीड पे। तो इस तरीके से भाई अपना tyre Size अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे अब क्रेटा है उसके अंदर आता है 215 60 17 आता है, तो उसमें आप दो चीज कर सकते हो। सेम ऐसे सेल्टोस हुई, हैरियर के अंदर 235 आता है, सफारी के अंदर 235 आता है, तो आप उसके अंदर 255 डाल सकते हो। 235 60 18 आएगा तो 235 की जगह आप 255 60 आर 18 कर लोगे। तो इस तरीके से ना आप tyre Size अपना बढ़ा सकते हो। और भाई सीधी सी बात है, जब भी आप tyre Size को डलवाने जाते हो तो वहां पे एक बार लगा के चेक कर लेना। मेरे को जो tyre Size अच्छा लगता है वो लगता है कि फेंडर लाइनिंग के tyre बराबर होना चाहिए, ना फेंडर लाइनिंग से बाहर हो ना अंदर हो, हल्का सा 19-20 बाहर चल जाएगा लेकिन अंदर नहीं होना चाहिए। ये भाई मेरी रिक्वायरमेंट है, ये मेरा अपना टेस्ट है। लास्ट भाई Pro's n cons पे आ जाते हैं। तो भाई फायदे तो बहुत गिनवा दिए मैंने आपको कि भाई आपको राइड अच्छी मिलती है, हैंडलिंग अच्छी हो जाती है, लेकिन कॉन्स भी हैं भाई। तो आपका स्टीयरिंग टाइट हो जाएगा अगर आप ज्यादा बड़ा tyre Size डालोगे तो। स्कॉर्पियो में फर्क नहीं पड़ा, इस गाड़ी में 19-20 का फर्क है, लेकिन चलते हुए आपको फील नहीं होगा, खड़ी गाड़ी में फील होगा। आपकी माइलेज डाउन हो जाएगी, आपका जो गाड़ी का सस्पेंशन है उस पर भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा अगर आप एक्स्ट्रा बड़ा Size डालते हो तो। ये सारे Pro's n cons थे भाई tyre बड़ा करने के या कंपनी वाला रखने के। और एक चीज और है भाई, कोई जरूरी नहीं है कि आपको हर गाड़ी का tyre चेंज करना ही करना है। काफी कंपनीज हैं जो भाई एक बढ़िया tyre Size देते हैं, काफी कंपनियां जो कॉस्ट कटिंग करती हैं। हमारी हाई एंड लग्जरी कार्स होती है उसके अंदर भाई प्रॉपर परफेक्ट tyre Size देती हैं। लेकिन और जो हमारी जो नॉर्मल गाड़ियां हैं, जो हमारी सब कॉम्पैक्ट से लगा लो, कॉम्पैक्ट लगा लो, हैचबैक से लगा लो, इनमें भाई थोड़ा सा कंपनी कॉस्ट कटिंग रखती है। तो एक tyre Size अपग्रेड करने में कोई बुराई नहीं है, कोई हर्ज नहीं है भाई, आप कर सकते हो। लेकिन मैं रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप भाई करना ही करना है कि विक्रम भाई ने बोला है भाई, विक्रम भाई तो करवाने जाते हैं। भाई थोड़ा सा बंदे को ये होता है कि हाँ यार माइलेज में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज चल जाएगा, लेकिन गाड़ी की राइड क्वालिटी हैंडलिंग में अगर फायदा मिल रहा है तो क्यों ना हम एक tyre Size डलवाएं। और नया tyre लेते अगर आप चेंज करा लेते हो ना तो उसमें भाई आपकी कॉस्ट भी बहुत कम आती है। उम्मीद करता हूं भाई आपका सारा कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा, बड़े अलॉयज डालने का, बड़े tyre Size डालने का, प्रोज का, कॉन्स का, एवरीथिंग आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कुछ भाई कंफ्यूजन रह जाता है कमेंट बॉक्स में भाई आप पूछ सकते हो। जो चीज मैंने video के अंदर बताई है उससे अलावा कोई सवाल होगा तो बहुत ज्यादा खुशी होगी कि हाँ भाई आप पूरी video देख के मुझसे सवाल पूछने आए हो, आपकी क्वेरी मैं जरूर क्लियर करूंगा। आने वाले वीडियो में आपके सवालों का जवाब जरूर देंगे, या फिर आप क्यू एन ए सेशन में देख सकते हो। क्यू एन ए सेशन में लगभग मैं सारे ही जवाब मैं देता हूँ। मिलेंगे अब आपसे नेक्स्ट video में। Till bye, take care and live the life to fullest. Bye bye.